हे गाईज, वेलकम बैक टो यूट्यूब चैनल, आपको अपना सब्जेक्ट और क्लास लिखकर हमें वोट्सप करना है, आपको तुरंत आपकी सब्जेक्ट के और आपकी क्लास के पूरे नोट्स जो भी आवेलेबल होंगे, वो सेंड कर दिये जाएंगे, हमारे जो वोट्स नमबर रहेंगे, वो हैं 86, 96, 85, 41, आप इस नमबर पर हमें वोट्स अप कर सकते हैं, आप इस पर कॉल ना करें, कॉल रिसीव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि काफी स्टुडेंट्स होते हैं, वो कॉंटिनियसली इस पर कॉल करते हैं, थैंक्यू सो मुच परिचये पा रहें, हम घरेलू उप्योग के लिए केरोसन तेल का उप्योग करते हैं, पैट्रोल, टीजल और सीएंजी का उप्योग वाहनों में किया जाता है, इन सभी इंधनों में हाइड्रोकार्बन होते हैं, यह रोचक है ना? बहुत ही रोचक है, कृपिया मुझे हाइड्रोकार्बनों के बारे में और बताएं? तो ठीक है, आओ शुरू करें. उत्तेश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्नी करने में सक्षम हो जाएंगे. हाइड्रोकार्बनों को परिभाशित करना हाइड्रोकार्बनों का वर्गी करण समझना एलकेनों की व्याख्या करना नामकरण की IUPAC पधधी के अनुसार एलकेनों का नामकरण करना एलकेनों के समावयवों की पहचान करना तथा उनकी सन्रचनाएं लिखना एलकेनों की विर्जन की विधियां सीखना एलकेनों के भौतिक वारासायनिक गुणधर्म लिखना और एथिन के संरूपणों का वर्णन करना परिभाशा पूरी तरह से कार्बन तथा हाइड्रोजन से बने हाइड्रोकार्बन कार्बनिक योगिकों का सबसे महतपूर समो है ये सरलतम संगठन वाले कार्बनिक योगिक होते हैं और जनक-पदार्थ माने जा सकते हैं, जिनसे अन्य सभी कार्बनीक योगिक उत्पन्न किये जाते हैं. सुविधा के लिए हैडरू कार्बनों को दो मुखे सम्मूहों में बाटा जाता है, वीवरित श्रंकला तथा सम्वरित श्रंकला. वीवरित श्रंखला वाले योगिकों में एक से अधिक कारबन परमाणू होते हैं कारबन परमाणू परस पर जुड़कर एक वीवरित श्रंखला बनाते हैं इस श्रंखला में एक या अधिक पाश्व शाखाएं हो सकती हैं संवृत्य योगिकों में कार्बन परबाणू एक या अधिक संवृत्य वले बनाते हैं। संत्रिप्त तथा असंत्रिप्त योगिकों में इन दूनों मुख्य समूहों के रासाइनिक वहवार के अनुसार इने आगे उप विभाजित किया जाता है। वर्गी करण। उपस्तित कार्बन कार्बन आबंधों की प्रकृति के आधार पर हाइड्रो कार्बनों को तीन मुख्य श्रिणियों में वर्गी कृत किया जा सकता है। संत्रिप्त, असंत्रिप्त तथा एरोमेटिक हाइड्रो कार्बन। संत्रिप्त का अर्थ है कि प्रतेक कार्बन एकल सह सैयोजी आबंधों द्वारा चार अन्य पर्माणों से बंधा होता है। कारबंद्वारा आबंधित किये चानि से पूर्व हाइड्रोजन परमाणू प्राया सभी उपलब्द आबंध इस्थितियां ग्रहन कर लेते हैं। असंत्रिप्त हैड्रो कार्बनों में दूई आबंध या त्री आबंध होते हैं, चुकि हैड्रोजन पर्माणों के संदर्भ में योगिक असंत्रिप्त होता है। इसलिए अतरिक्त इलेक्ट्रोन दो कार्बन पर्माणों के बीच बढ़कर दोरे या तीरे आबंध बनाते है Aromatic Hydro Carbon एक विशेश प्रकार के सम्वृत्य योगिक होते हैं हम कार्बन की चतुर सईयो जक्ता तथा Hydrogen की एकल सईयो जक्ता को ध्यान में रखते हुए दोनों प्रकार यानी विवृत्य श्रंखला तथा सम्वृत्य श्रंखला के ऐसे अड़ों के मौडलों की बड़ी संक्या निर्मित कर सकते हैं Alcane, ऐसे Hydrocarbon जिनमें केवल एकल आबंद होते हैं Alcane कहलाते हैं ये संत्रिप्त Hydrocarbon कहलाते हैं क्योंकि इनमें प्रतेक संभविस्थान पर Hydrogen होता है इससे इनहें एक सामाने सूथर CnH2n-2 प्राब्द होता है प्रतम चार एलकेन मीथेन, एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन हैं जो लेविस प्रतीकों के साथ दिखाए गए हैं एलकिक समुहूँ एलकिक मूलता एक एलकेन होता है जिससे इसके हाइड्रोजन परमाणूं में से एक नहीं होता उधारन के लिए यदि मीथेन से एक हाइड्रोजन परमाणूं हटा दिया जाए तो हमें मेथिल प्राप्त होता है इसी प्रकार यदि एथेन से एक हाइड्रोजन हटा दिया जाए तो हमें एथिल प्राप्त होगा एलकेनो के नामकरण की आई यू पीएसी पद्धधी एक आई यू पीएसी यानी International Union of Pure and Employed Chemistry में अनेक देशों की राष्ट्रिय रासाइन समीतियों के रासाइन विग्यानिक शामिल है आई यू पीएसी की एक समीती The Commission on Nomen Culture of Organic Chemistry ने कार्बनिक योगिकों का नामकरण करने की एक पद्धती इस्थापित की है किसी योगिक के नाम का अंतिम प्रतीक उस परिवार को इंगित करता है जिससे यह संबंदित होता है सभी एलकेनो के अंत में A.N.E. होता है एलकेनो के नामकरण के I.U.P.S.E. नियम सभी एलकेनो तथा सैकलो एलकेनो के नामके अंत में A.N.E. होता है जनक श्टिंखला सनचना में कारबनो की सबसे लंबी सतत श्रिंखला होती है उधारण के लिए शाखिद श्रिंखला एलकेन को निम्न जनक से बना बाना जाता है CH3, CH2, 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 CH3 22 से तीसरे C को CH3 के साथ H से प्रतिस्थापित करते हुए जनक श्रिंखला में श्रिंखला के किसी भी सिरे से संख्यांकित कारबन परमाणूं दो संभव संख्याओं में निम्नतर की प्रत्थम शाखा की अवस्थिती बताते हैं दिये गए उधारण के लिए बाएं से दाएं सही दिशा है एलकेनों के नामकरण की IUPAC पद्धती दो जनक श्रिंखला से जुड़ी प्रतेक शाखा का नामकरण एलकेन समूह के अनुसार करें इस उधारण में यह शाखा मेथिल होगी एलकेन के नाम को जनक के नाम में उपसर्ग की तरह जोड़ें परिणामी नाम के आगे एलकिल समू की अवस्थिती संख्या लिखें इस उधारण में ये तीन मैतिल हेक्सेन होगा जब जनक से दू या अधिक समू जुड़े हूँ तो प्रतेक का नामकरण करें और प्रतेक को एक संख्या से निर्धारित करें एलकिल प्रतिस्थापियों के नाम वन माला करम में वेवस्थित होते हैं संख्याओं को शब्दों से प्रतक करने के लिए सदैव हाइफनों का प्रयोग करें निमन देखें चार एथिल दो मैथिल हैप्टेन जब दो या अधिक प्रतिस्थापी सद्रिश होँ तो डाई 2, ट्राई यानि 3, टेटरा यानि 4 जैसे उपसरगों का प्रयोग करें तथा प्रतिक समू की अवस्थिती संख्या निर्दिश्ट करें सदैव किसी संख्या को किसी अन्ने संख्या से अल्प विराम द्वारा प्रिथक करें निमन देखें जब सद्रिश समू एक ही कारबन पर हो तो नाम में कारबन की संख्या दोहराएं निमन देखें दो, दोर, डाई मेथिल पेंटेन कई बार आपको कोनों पर जाने तथा सबसे लंबी जनक श्रिंखला प्राप्त करने के लिए जिग जग करने की आविश्यक्ता हो सकती है निमन देखें तीन, चार, डाई मेथिल हेप्टेन एलकेनो का विर्चन एक विकार बॉक्सली करण विकार बॉक्सली करण में COOH-GP वाले अड़ों से CO2 को हटाया जाता है Sodium Potation के संत्रिप्त मोनो कार्बोकसलिक एसिड लवन को सोडा लाइं के साथ शुष्क आस्वन करने पर एलकेन प्राप्त होता है ओर्श अभिक्रिया इधर में एलकिल हेलाइट का विलियन सोडियम के साथ गर्म करने पर एलकेन देता है एल्किल हेलाइडों के अप्चैन द्वारा एल्किल हेलाइडों को जिंक तथा तनु हाइड्रोक्लोरिक अमल द्वारा अप्चैन करने पर एल्केन प्राप्त होते हैं एल्केनों का विर्चन दो एल्केनों के हइड्रोजनी करण द्वारा सेबेठिये वा सेंडेरेंस की विधी उत्प्रेरक हैड्रोजनी करण पर एल्किन तथा एल्काइन, एल्केन प्रदान करते हैं कोलबेक की विद्द अब घटनिये विधी संत्रिप्त मोनो कार्बकसिलिक अमलों के सोडियम या पोटेशियम लवणों के सांद्र जलिये विलियन का विद्ध अबघटन करने पर एलकेन प्राप्त होते हैं किसी अमल लवण का विद्ध अबघटन सम्मितिय एलकेन देता है हालकि कार्बुक्सिलिक अमल लवणों के मिश्रण में सभी संभावे एलकेन बनाते हैं एलकेन के भौतिक गुण धर्म स्थिती सभी रंगहीन होते हैं तथा कोई विशेश गंध नहीं होती निम्नतर एलकेन C1-C4 गैसे हैं मध्यवर्ती C3-C17 द्रव है तथा इन से उच्चतर ठोस होते हैं अनुभार में बढ़ोत्री होने के साथ एलकेनो का कोथनाग भी बढ़ जाता है क्यूंकि अनुभार में बढ़ोत्री होने के साथ इनमें वांडर वाल्स बलो में बढ़ोत्री हो जाती है अर्थात कौधना क्रम, पेंटेन, हैकसेन, हैप्टेन्स एलकेनो का विशाखन करने से प्रिष्टिक शित्रफल में कमी भी होती है क्यूंकि आकरिती गुलिये होती जाती है जिसके परिणाम सोरूप वांडर वाल्स बलो में कमी आती है इसलिए समाव यवी एलकेनो का क्रम, पेंटेन, आईसो पेंटेन और नियो पेंटेन होता है एलकेनो का गलनांग नियमित प्रवृत्ती नहीं दर्शाथा कारबन परमाणों की समसंख्या वाले एलकेनों का गलनांक उनके निकटस्थ कारबन परमाणों की विशम संख्या वाले एलकेनों से उच्चतर होता है गलनांक का क्रम प्रोपेन, एथेन, मीथेन गलिनांग की आसमान्य प्रवृत्ती संभवता इस कारण से पाई जाती है क्योंकि विश्यम कारबन पर्माणूँ वाले एलकेनों में अणू के एक ही ओर अंतिम कारबन पर्माणूँ होता है जबकि सम कारबन पर्माणूँ वाले एलकेन में अंतिम कारबन पर्माणूँ वि और उनके बीच अंत्रा अणुक आकर्शन अधिक होते हैं घनत्व एलकेनों का घनत्व अणुभार में बढ़ोत्री के साथ बढ़ता है और 0.76 ग्राम प्रती मिलिलीटर पर स्थरांक हो जाता है अता सभी एलकेन जल से हलके होते हैं विलेता एलकेन अध्रुविय होने के कारण जल में अविले लेकिन अध्रुविय विलायकों में विले होते हैं उधारण C6H6 CCL4 इथर इत्यादी एलकेनों की विलेता अणुभार में बढ़ोत्री के साथ कम होती जाती है द्रव एलकेन अच्छे अध्रुविये विलायक होते हैं एलकेनों के रासाइनिक गुण धर्म 1. एलकेन उच्चस्थाई प्रकृती के साथ समानता निश्क्रिये पदार्थ होते हैं इनकी निश्क्रियता को निम्नानुसार वर्णित किया जा सकता है एलकेनों में सभी CC वा CH आबंद मजबूत सिग्मा आबंद होते हैं और ये समाने दशाओं में अमलों, ख्यारकों, आक्सी कारकों से प्रभावित नहीं होते हैं हैलकेनों में CC पूर्णता अध्रुविये वा CH दुरुबल ध्रुविये, आबंद C 2.6 वा H 2.1 में अल्प वैदित रणात्मक्ता अंतर होने के कारण वहवारी ग्रूप से अध्रुविये होते हैं अता ध्रुविये प्रजातियां जैसे की इलेक्ट्रोफाइल्स या निक्लियोफाइल्स सामाने दशाओं में इन आबंदों पर आक्रमण करने में अक्षम रहती हैं कम अभिक्रिया शील्थ प्रक्रिती के बावजूद एलकेनों में कुछ विशिष्ट अभिक्रियाएं परिलक्षित होती हैं अॉक्सी करण एलकेनों का अक्सी करण विभिन दशाओं में विभिन उत्पात प्रदान करता है वायू या डाय आक्सीजन की उपस्थिती में गर्म किये जाने पर एलकेन पूर्टा आक्सिक रिथ होकर कार्बन डाय आक्साइट तथा जल प्रदान करता है और बड़ी मात्रा में उश्मानी कलती है मेगनीज एसिटेट की उपस्थिती में उच्चतर एलकेनो का आक्सीकरण करनेर पर फैटी एसिड मिलते हैं सीमित वायू आपूर्टी के साथ एलकेनो का अपूर्ण आक्सीकरण कार्बन कजल यानि ब्लैक तथा कार्बन मोनो अक्साइड प्रदान करता है एलकेनो के रासाइनिक गुणधर्म दो प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं एलकेनो में प्रतिस्थापन मुक्त रेडिकल प्रणाली प्रदाशित करता है प्रणाली के लिए मुक्त रेडिकल प्रतिस्थापन देखें एलकेनों में निम्न प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं देखी जाती है हेलोजनी करण एलकेन के H परमाणू का हेलोजन परमाणू द्वारा प्रतिस्थापन हेलोजनी करण कहलाता है एलकेनों का हेलोजनी करण निम्न के संपर्क में होता है हेलोजन जमा एलकेन का मिश्रण परावैगनी प्रकाश के या उच्छ तापकरम के संपर्क में लाने पर हेलोजनी करण की सीमा प्रयोक्त हेलोजन की मात्रा पर निर्भर करती है समावयवी करण एक समाव यव को अन्य में परिवर्तित करने की प्रक्रिया समाव यवी करण कहलाती है सीधी श्रंखला वाले एलकेनों को ALCL 3 जमाव HCL के साथ लगभग 200 डिग्री सेंटिग्रेट और 35 वायो मंडली ये दाप पर गर्म किये जाने पर शाकित श्रंखला एलकेनों में परिवर्तित हो जाते हैं एलकेनों के रासाइनिक गुर्धर्म 3 एरोमेटिक करन एलिफेटिक योगिकों के एरोमेटिक योगिकों में परिवर्तन की प्रक्रिया एरोमेटिक करन कहलाती है 6-10 कारबन परमाणू वाले एलकेन उत्प्रेरक की उपस्थिती में उचिदाब एवं ताप क्रम पर बेंजीन या उसके सजातिये वियुत्पन में बदल जाते हैं विहाइड्रोजिनी करन उत्प्रेरक्क्य उपस्थिती में गर्म किये जाने पर एलकेन विहाइडरोजनिक क्रित होकर संगत एलकेन उत्पन्न करते हैं ताप अबघटन वायू की अनुपस्थिती में गर्म किये जाने पर किसी योगिक का विक्टन ताप अबघटन कहलाता है ताप अब घटन की परिगटना भंजन भी कहलाती है वायू की अनुपस्थिती में लाल दप्त धातू की नली से इलकेन वाश्प को गुजानने पर यह सरल हैड्रो कार्बनों में विक्टित हो जाती है भंजन के दौरान बनने वाले उत्पाद निम्न पर निर्भर होते हैं एलकेन की प्रकृती, तापक्रम एवं दाप, उत्प्रेरक की उपस्थिती या अनुपस्थिती भंजन का उधारण यहां दिया गया है सनरूपन सिग्मा आबंदों के घूणन के कारण कोई अनुविभिनिस्थानिक व्यवस्थाएं प्राप्त कर सकता है वहां सनरूपन कहलाता है और इसलिए सनरूपनिये समावयवी या सनरूपक कहलाते हैं इन घूणनों के दोरान परिवर्तित होने वाली उर्जा का अध्ययन सनरूपनिये विशलेशन कहलाता है यह काफी महदपून है क्योंकि अणों की सनरचना का आणवी गुर्धर्मों पर विशेश प्रभाव पड़ता है जिसमें किसी अभिक्रिया के परिणामों को प्रभावित करना भी शामिल है यद्यपी ये विचार सरलतम प्राकारियात्मक समूहों एलकेनों के लिए विक्सित किये गए लेकिन यही सिध्धान्त विस्तरित करके अन्य प्राकारियात्मक समूहों पर भी लागू किये जा सकते हैं एलकेनों के लिए विभिन सनरूपणों को डैश, वेच, नोटेशन द्वारा सनचनात्मक पस्पेक्टिव चित्र में प्रदशित किया जा सकता है न्यूमेन प्रक्षेप एक वेकल्पिक चित्रन है जिसमें दो कार्बन परमाणों के समूहों की सापेक्षिक अभी मुखताद दर्शाते हुए कार्बन-कार्बन आबंद अक्ष देखते हुए और उन्यों को सामने से देखा जाता है एथिन का सनरूपनिय विशलेशन सनरूपनिय विशलेशन को कंकालिय सनरचनाव से प्रधक तरीके से आणों के निर्यूपुन तवारा विशेश सहयता प्रदान की जाती है अणूं का इस प्रकार चित्रन जिसमें परमाणूं और आबंधों को उनके घुणन वाले अक्ष पर देखा जाता है, निूमेन प्रक्षेप कहलाता है नियुमेन प्रक्षेप में अणू को एक अक्ष पर देखा जाता है, जिसमें परस पर आबंधित दो परमानों वा उनके बीच का आबंध होता है, जिस पर अणू घूणन कर सकता है नियुमेन प्रक्षेप में आबंध निर्मित करने वाले प्रत्यक परमानों के प्रतिस्थापी चाहेवे हाइडोजन या प्रकर्यात्मक समूहों कार्बन-कार्बन आबंध के सामने वा पीछे दूनों और से देखे जा सकते हैं विशेश रूप से नियुमेन प्रक्षेप में सामने के परमानों पर प्रतिस्थापी तथा पीछे के परमानों पर प्रतिस्थापी के बीच का कोण देखा जा सकता है जो दूईतल कोण या मरोडी कोण कहलाता है विशेश रूप से एथिन में दो संभव चरम समरूपणों की कल बना कर सकते हैं एक उधारण में दुई तल कोण 0 डिगरी है और प्रथम कार्बन पर हैटोजन दुथिय कार्बन पर हैटोजन से संरेखित या ग्रस्थ है जब दुईतल कौन शून्ने डिगरी होता है और हैटोजन आदर्श रूप में संद्यकित होता है तो एथेन का ग्रस्त सन्रूपन होता है। दूसरी चरम इस्तिती तब होती है जब प्रथम कार्बन पर हैटोजन दूतिय कार्बन के हैटोजन से अधिक्तम संभवदूरी पर होता है। इससे साथ डिगरी का दूईतल कौन बनता है और ये सांतरित सन्रूपन कहलाता है। एथेन का सांतरित सन्रूपन ग्रस्त सन्रूपन की तुल्ना में 12.1 केजे अबलिक मोल अधिक स्थाई होता है। इस तरह एक मेथिल समोह अन्य के सापेक्ष 360 डिगरी पर घूमता है। योगिक तीन अस्थाई ग्रस्त रूपों द्वारा तीन अस्थाई सांतरित सन्रूपन से गुजरता है। ये अवरोध इतना छोटा होता है कि 25 डिगरी पर योगिक का सन्रूपन प्रति सेकेंड में लगभग 500 लाख बार परिवर्तित होता है। सौहोर्स प्रक्षेप न्यूमेन प्रक्षेपों के लगभग समान होते हैं। लेकिन इनका उप्योग इसलिए अधिक किया जाता है क्यूंकि कार्बन कार्बन आबंध जहां न्यूमेन प्रक्षेप में संकुचित होता है, वहीं सौहोर्स प्रक्षेप में ये पूरे विस या दुईत्रिविम यानी डास्टीरियोमेरिक संबंध निर्धारित करने में अधिक उप्योगी हैं, क्यूंकि दरपण प्रती बिम्बिये या अतिव्यापी संबंध अधिक स्पस्थ होते हैं। नियुमेन प्रक्षेपों की तरहा सौहार्स प्रक्षेप में अणू का द्रिश्य एक विशेश कार्बन-कार्बन आबंध से देखा जाता है और आगे एवं पीछे के कार्बनों को जोडने वाले समुहूं 120 डिगरी कोणों पर तीलियों का उप्योग करके चुत्रित किये ज जा सकते हैं कि अगर कार्बन पर समुहूं पश्च कार्बन पर समुहूं के साथ सांतरित 60 डिगरी दूर या ग्रस्त सीधे अतिव्याप्थ हों एथेन के 200 हर्स प्रक्षेप नीचे दिये गए हैं बाई ओर की सनचना सांतरित जबकि दाई ओर की सनचना को ग्रस्त दिखाय गया है ये सरल्तम 100 हर्स प्रक्षेप है क्योंकि इन में केवल दो कार्बन हैं और सामने वा पीछे के सभी कार्बन समुह समधर्मी हैं क्या आप जानते हैं पेट्रोलियम भू विक्यान तथा रसाइन विक्यान में भंजन वा प्रक्रिया होती है जिसके दोरा जटिल कार्बनी कड़ूं जैसे की भारी हाइडरोकार्बनों के कार्बन-कार्बन आबंधों को तोड़ते हुए उन्हें सरल अड़ूं जैसे की हल के हाइड्रोकार्बनों में विखंडित किया जाता है। भंजन की दर तथा प्राप्त होने वाले अंतिम उत्पाद, तापक्रम तथा उत्प्रेरकों की उपस्थिती द्वारा काफी प्रभावित होते हैं। बड़े एलकेन को छोटे अधिक उप्योगी एलकेनों तथा एलक प्राप्त हैं। बड़े अधिक उपस्थित किया जाता है। आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संख्येप में दोहराएं। हाइड्रो कारबन ऐसे योगिक हैं जिन में केवल कारबन और हाइड्रोजन होते हैं। हाइड्रो कारबनों को मुख्यता कोईले एवं पेट्रोलियम से प्राप्त किया जाता है, जो उर्जा के मुख्य स्रोथ हैं। हाइड्रो कार्बनों को उनकी सनचना के अनुसार विवरित्र, श्रंकला वाले संत्रिप्त तथा असंत्रिप्त, संवरित्त और एरोमेटिक के रूप में वर्गी क्रित किया जाता है। मुक्त रेडिकल प्रतिस्थापन, देहन, आक्सीकरण तथा एरोमेटिकरण एलकेनों की महदपून अभिक्रियाएं हैं। सीसी सिगमा आबंधों पर मुक्त घूणन के कारण एलकेन सन रूपनिये समाव यवता प्रदशित करते हैं। एथेन के सांतरित तथा ग्रस्त सन रूपनों में से संतरित सन रूपन अधिक स्थाई होते हैं, क्यूंकि उनमें हाइड्रोजन के परमाणूं अधिक्तम संभव दूरियों पर रहते हैं। परिचए अंकुष मुझे परिशान मत करो, मुझे पढ़ने दो। तुम क्या पढ़ रही हो? मैं रसायन विज्ञान का अपना ग्रह कारे कर रही हूँ। अरे, तुम घलत कर रही हो? तुम क्या कर रही हो? अब ये सही है। नहीं, यह दोहरा आबंध है और यह एक अलकीन है। शिक्षक ने हमें एक अलाबंध और एलकेनों के बारे में बताया। लेकिन उन्होंने एलकीन के बारे में नहीं बताया। वो क्या है? अलकीन असंत्रिप्त हाइड्रोकाबन होते हैं। और ऐसे ही एलकाइन भी होते हैं। आओ, मैं तुम्हें अलकीनों और अलकाइनों के बारे में विस्तार से बताऊंगी। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अलकीनों और अलकाइनों का वर्णन करना नामपद्धती की IUPAC प्रणाली के अनुसार अलकीनों और अलकाइनों का नामकरण करना अलकीनों और अलकाइनों के समावियवियों की सनचनाएं पहचानना और उन्हें लिखना अलकीन और अलकाइन तयार करने की विधियां सीखना एलकीनों और एलकाइनों के भौतिक तथा रासाइनिक गुर्धर्म लिखना एलकीन एलकीन हाइड्रोकार्बनों का वो वर्ख है जिसमें केवल कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं एलकीनों की दो अन्य विशेश्चताएं ये होती हैं कि वे असंत्रिप्त तथा ओलिफिन होते हैं असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बनों में दोरे या तीरे आबंद होते हैं चूंकि यौगिक हाइड्रोजन परमाणों के संदर्प में असंत्रिप्त होता है इसलिए एलकीनों में दो कार्बन परमाणों के बीच साजा अतरिक्त इलेक्ट्रोन दोरे आबंद बनाते हैं। एलकीन ओलिफिन भी होते हैं क्यूंकि ये क्लोरीन गैस से अभिक्रिया करने पर तेलिये द्रब बनाते हैं। ये एथाइन या एथाइलीन और पेंटीन के यौकिक होते हैं। दूई आबंद की सनजना एलकीनों में रासाइनिक आबंधन को सरलतम एलकीन एथीन द्वारा समझा जा सकता है। एथीन अधिक जटिल अणू नहीं होता है। इसमें दो कारबन परमाणू होते हैं जो परस पर दूई आबंधित होते हैं। और इसके साथ इन परमाणूं में से प्रतेक दो हाइडोजन परमाणूं से भी आबंधित होता है। इससे प्रते कार्बन परमानों के कुल तीन आबंद बनते हैं, जिससे उनका संकरण S-P-2 होता है। जोकि कार्बन परमानों चार सिगमा आबंद बनाने के बजाए, जोकि ये बना सकता है, ये तीन सिगमा आबंद बनाता है। इसलिए इसे अपने चार के बजाए तीन वाहे कक्षकों को ही संकरित करना होता है। ये दो S एलेक्ट्रोन तथा दो P एलेक्ट्रोनों की उप्यूग दोरा ऐसा करता है और अन्न को आपरिवर्थित रखता है। नया कक्षक S P 2 कक्षक कहलाता है क्यूंकि ये अपने नाम के अनुसार एक S कक्षक और दो P कक्षकों से बना होता है। SP 2 कक्षक में पर्माणों की सनचना त्री कोणिये समतलिये होती है। ये सनचनाएं 20 संकेत के समान होती है। इसमें एक ही तल में एक केंद्रिये पर्माणों तथा इसके आसपास तीन पर्माणों होते हैं। त्री कोणिये समतलिये अनवों का प्रतेक पाश पर एक आदर्श आबंध कोण 120 डिगरी का होता है। सबसे लंबी सतत श्रिंखला ग्याद करें जिसमें दूई आबंध होते हैं। कार्बन कार्बन की उपस्थिती दर्शाने के लिए अंद में इन का उप्योग करें। श्रिंखला को इस तरह संख्यांकित करें कि कार्बन का प्रथम कार्बन की सबसे नियूनतम संभव संख्या हो। प्रतिस थापियों को उसी प्रकार नाम एवं संख्यांदें जैसा एलकेनों में किया जाता है। एलकोहल प्रकारियात्मक समोह को एलकीन प्रकारियात्मक समोह पर प्रात्मिक्ता दी जाती है। ये योगिक चार ब्रोमो, तीन मेथिल, एक ब्यूटेन है। श्रिंकला को संख्यांकित करने पर हाइड्रोकसिल समोह को दुई आबंद पर प्रात्मिक्ता दी जाती है। ये योगिक है दो मेथिल, तीन ब्यूटेन, एक ओल। यदि एक से अधिक दुई आबंद उपस्तित हों, तो प्रतेक दुई आबंद के प्रतम कारवन की संख्या का उप्योग करते हुए, तथा प्रत्य डाइन, यानि दो दुई आबंधों के लिए, ट्राइन, तीन दुई आबंधों के लिए, और ट्राइन, चार दुई आब साइक्लो एलकीनों का भी इसी प्रकार से नामकरण किया जाता है। इसी योगिक को देखें। इसे एक पांच डाइमेथिल साइक्लो पेंटेन के रूप में नामित किया गया है। ना कि दो तीन डाइमेथिल साइक्लो पेंटेन के रूप में। समावियवता सन्रचनात्मक समावियवता सभी ऐसे एलकीन जिनमें चार या अधिक कारबन परमाणू होते हैं, सन्रचनात्मक समावियवता प्रदशित करते हैं। इसका आशह है कि प्रतेक आणविक सूत्र के लिए आप दो या अधिक भिन सन्रचनात्मक सूत्र बना सकते हैं। उधारन के लिए C4H8 के साथ ये तीन सन्रचनात्मक समावियवी प्राप्त करना कठिन नहीं है। हाला कि अन्य समावियवी ब्यूट दो इन जयामितिय समावियवता भी प्रदशित करता है। जयामितिय संपक्ष, विपक्ष या सिस्ट्रांस समावियवता। कार्बन कार्बन दुयाबंद में मुक्त घूणन नहीं होता। इसकार्थ है कि अनु के किसी स्रे पर अनु के किसी एक ही और या एक दूसरे के विप्रीत CH3 समूह प्रतिबंधित होते हैं। ये सिस्ट्रांस ब्यूट्रांस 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 ब्यूट्रां एलकिनो का विर्चन एलकिनो को समानिता बीटा विलोपन अभी क्रियाओं द्वारा विर्चित किया जाता है जिसमें सन्निकट कार्बन पर्माणों पर दो पर्माणों हटाए जाते हैं जिसके परिणाम सोरूप एक दुई आबंध बनता है एलकिनो को समानिता एलकोहलों या हैलो एलकेनों से बनाये जाता है यानि एलकिल हैलाइट्स एलकोहलों के निर्जली करण तुआरा निर्जली करण अभिक्रियाओं में एलकोहल को एक प्रबल खनिज अम्ल की उपस्थिती में गर्म करके एक एलकोहल अणू से जल का अणू निकाला जाता है हाइड्रोजन आयन खोने वाले सनिकट कार्बन परमाणूं तथा हाइड्रोकसाइट समूह के बीच एक दुयाबंद बनता है हैलो एलकेनों से या एलकिड हैलाइडों से एलकिनों को हैलो एलकेनों यानि एलकिल हैलाइडों से प्राप्त किया जा सकता है ये हैलो एलकेन, प्राया, ब्रोमो वा आयोडों और कम समाने रूप में क्लोरो व्यूत पन्नक होते हैं। हैलो एलकेनो के विहाइड्रो हैलोजनी करन द्वारा हैलो एलकेनो को एलकोहालिक पोटाश के साथ गर्म करने पर हाइड्रोजन हैलाइट का एक अनू लुपत होकर एलकीन देता है। ब्रोमो एथिन एथिन देता है। वी हैलोजनी करन विसनल डाइ हैलाइट्स जो एलकेन अडू होते हैं जिनमें दो हैलोजन परमाणू सन्निद्ध कार्बन परमाणू पर होते हैं। जिंक से अभिक्रिया करके एलकीन बना सकते हैं। एलकाइनों से, NIE या PD की उपस्तिती में 200.C पर एलकाइन का हाइडोजन के साथ नियंतरित हाइडोजनी करन करने पर संगत एलकीन प्राप्त होता है। एथाइन हाइडोजनी करन करने पर corners देता है। एलकीनों को एलकाइनों के हाइडरोजिनी करण द्वारा आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। एलकीनों के भौतिक गुण धर्म, भौतिक अवस्था कमरे के तापमान पर एलकीन, सभी तीनों भौतिक अवस्थाओं, गैस, द्रव, तथा ठोस के रूप में रह सकते हैं। कमरे के तापमान पर निम्नतर, एलकीन, प्रथम तीन एलकीन, रंगहीन गैस होते हैं। जबकि अगले 14 सदसे जो 5 से 15 कारबन परमानों से बने होते हैं, वे रंगहीन द्रव रहते हैं। उच्चतर एलकीन, रंगहीन ठोस होते हैं। एथीन को छोड़कर सभी अन्ने एलकीन, रंगहीन एवं गंदहीन होते हैं। एथीन की हलकी मधुर गंदह होती है। एलकीनों की अध्रुविय प्रकृती के कारण वे जल में अविलाय होते हैं। किंतु बेंजीन, कारबन टेट्राक्लोराइड और पेट्रोलियम इथर इत्यादी अध्रुविय विलायकों में विलाय होते हैं। घनत्व एलकीनों का घनत्व एक ग्राम प्रती मिलिलीटर से कम होता है। और इसलिए ये जल से कम घनत्व युक्त होने के कारण जल के उपर प्रत्थक परद बनाते हैं। एलकीनों का आणविक द्रविमान बढ़ने के साथ घनत्व भी बढ़ता है। एलकीनों के कौथनांग द्रव अवस्था में अणू परस पर अधिक निकट आबध रहते हैं, तथा उनके बीच दुर्बल अंत्रा अणुक आकर्शन बल होता है, इसलिए वे सिस्टम में यात रिच्छिक गती कर सकते हैं। जब हम द्रव को उश्मा की आपूर्टी करते हैं, तो सिस्टम का तापमान बढ़ता है, जिससे अड़ों की गतिज उर्जा बढ़ जाती है। इसलिए अड़ों की गति बढ़ती है, और उच तापमान पर अड़ों के बीच आकर्शन बल घड़ जाता है। कौतिनांग की तरहा एलकीनों का गलनांग भी आणविक द्रव्यमान में बढ़ोत्री के साथ बढ़ जाता है। एलकीनों के रासायनिक गुण धर्म एलकीन दुई आबंद की उपस्तिती के कारण एलकेनों की अपिक्षा अधिक अभिक्रिया शील होते हैं। कारबन कारबन दुई आबंद में एक प्रबल आबंद और एक दुरबल पी आबंद होता है। संकलन अभिक्रियाएं कार्बन कार्बन दुयाबंधों के पी इलेक्ट्रोन एक इलेक्ट्रोनु रागी यानि इलेक्ट्रोन की खोज करने वाली कोई स्पेशीस के लिए उपलब्द होते हैं, अता एलकीन द्वारा प्रदशित संकलन अभिक्रियाएं, वास्तों में इलेक्ट्रोन अनुरागी संकल हेलोजनों का संकलन हेलोजन अमलों का संकलन हेलोजन अमलों के सांधर जलिये विलियन के साथ एलकीन, हेलो एलकेन प्रदान करते हैं निम्न अभिक्रिया का क्रम है असम्मित एलकीनों में हैलोजन अमल का योजन इस प्रकार से होता है कि जहां हैलोजन परमाणू यानि योजित होने वाले अनू का रिणात्मक भाग उस कार्बन परमाणों में योजित होता है जिस पर हाइड्रोजन परमाणों की संख्या कम हो। उधारण के लिए प्रोपेन के उधारण में एक आयोड्रोपेन के बज़ाए दो आयोड्रोपेन उत्पाद प्राप्त होता है। किसी असम्मिद एलकीन में हेलोजन अमलों के संकलन का ये नियम मारको निकॉफ का नियम कहलाता है। एथिल हाइड्रोजन सलफेट प्रदान करता है। जल का संकलन एलकीनों का निर्जली करन तनू अमलों एवं एक उत्प्रेरक की उपस्तिती में जल अणूं एलकीन अणूं में दुई आबंध पर संकलित होते हैं। उधारन के लिए एथिन और वाश्प का मिश्रण 65 वायो मंडलिये ताप और 300 डिग्री सेलसियस तापान पर फॉस्फोरिक अमल तथा सिलीका परसिक गुजारें जाने पर एथेन एथनॉल देता है। ओजोन का संकलन एलकीन जब ओजोन के एकड़ों से दुई आबंध पर संकलित होता है तब ओजोनाइट बनते हैं। उधारन के लिए एथीन एथीन ओजोनाइट प्रधान करता है। बहुलकी करण संकलन बहुलकी करण वह प्रक्रिया है जिसमें एक यही इस्पिशीस की बड़ी संख्या में अणूं परस पर संकलित हो जाते हैं। सरल अणूं जैसे की HX, H2O इत्यादी के निर्सन के बिना और एक विशाल अणूं बनाते हैं जो बहुलक कहलाता है। उप्युक्त उद्प्रेरकों की उपस्तिती में दाप के अंतरगत गर्म किये जाने पर एलकीनों का संकलन बहुलकी करण होता है। जब एथीन को 1000 centigrade ताप पर 1000 वायो मंडलीय ताप के अंतरगत आक्सीजन की उपस्तिती में गर्म किया जाता है तो हमें पॉली एथीन प्राब्द होता है. एलकाइन एलकाइन ऐसे हाइड्रोकारबन होते हैं जिनमें दो कारबन परमाणों के मध्धे एक त्रियाबंद होता है. एलकीनों की तरह श्रेंकला का सरल्तम सदस से दो कारबन अडूं होता है. त्रियाबंद को इंगित करने के लिए नाम के अंध में आईन लगाया जाता है. जिस प्रकार एलकीनों में दुई आबंध को इंगित करने के लिए नाम के अंत में इन लगाया जाता है एलकाइन एलकीनों की तरह असंत्रिप्त हाइड्रोकारवन होते हैं जिनका सामाने सूत्र CnH2n-2 है ये अत्यंत आस्थाई तथा तौरित अभी क्रियाशील होते हैं उधारण के लिए एधाइन सरल्टम एलकाइन है जो अपने सामाने नाप ऐसिटिलीन द्वारा अधिक जाना जाता है ये एक गैस है जिसका उप्योग प्राया काटने एवं वेल्ड करने वाली टौर्चों में इधन के रूप में किया जाता है क्यूंकि ये बहुत गर्म जौला के साथ जलती है एलकाइनो का नामकरन IUBAC पद्धती में एलकाइनो को एलकेनो के व्यूत पन्नकों के रूप में नामित किया जाता है एलकेन के नाम में लगे N को बदल कर आइन कर दिया जाता है उधारों के लिए दिये गई योगिक में तीन कारवन परमाणों है और इसलिए मूल नाम प्रोपेन है यदि प्रत्य एन को आइन से प्रतिस्थापित कर दिया जाए तो हम योगिक का IUBAC नाम प्रोपेन के रूप में प्राप्त करते हैं यदि श्रंकला में कोई प्रतिस्थापि है तो दिरकितम श्रंकला को इस प्रकार चैनित किया जाता है कि श्रंकला में त्री आबंद हूँ इसी प्रकार श्रंकला का नाम करण इस प्रकार किया जाता है कि त्री आबंद वाले कारबन को नियूनतम संख्या मिले उधारन के लिए दिये का योगिक में दीरकितम श्रंकला में पांच कारबन परमाणू हैं अताहा इसका नाम पेंटाइन होगा इसे बाएं से दाएं नामित किया जाता है ताकि त्री आबंद वाले कारबन को संख्या एक प्राप्थ हो तीसरे कारबन परमाणू पर एक प्रतिस थापी मेथिल समों है अताहा योगिक का नाम तीन मेथिल एक पेंटाइन होगा एलकाइनों की सनचना एलकाइनों की सनचना में कारबन परमानूं का S-P संकरण होता है। कारबन का वाहितम इलेक्ट्रोनिक विन्याज 2S वर्ग 2P वर्ग है। उत्तेजी दवस्था में 2S कक्षक से 1 इलेक्ट्रोन 2P में चला जाता है। अताहर उत्तेजी दवस्था में इलेक्ट्रोनिक विन्याज 2S1, 2PX1, 2PY1, 2PZ1 हो जाता है। यहां कारबन का S-P संकरण होता है, जिससे रैखिक आकरिती एवं 180 डिग्री पर आबंध कोन के साथ 2S-P संकरित कक्षक प्राप्प होते हैं। 1S-P संकरित कक्षक अन्य कारबन से जुड़ता है तथा अन्य हाइडोजन से जुड़ता है। आता ऐसी टिलीन अडूं की सनचना रैखिक होती है। समावयवता श्रिंखला समावयवी समान आणविक सूत्र तथा कारबन श्रिंखला पैटनों में भिन्नता जैसे की रैखिक या शाखी वाले योगिक श्रिंखला समावयवी कहलाते हैं। एक पैंटाइन, तीन, मैथिल, ब्यूटाइन के लिए श्रिंखला समावयवी है। समान आणविक सूत्र तथा प्रकारियातमक समोहों की स्थितियों में अंतर वाले योगिक श्रिंखला समावयवी कहलाते हैं। एक ब्यूटाइन तथा दो ब्यूटाइन इस्थिती समावयवी हैं। प्राकारियात्मक समुह समावयवी समान आणविक सूत्र तथा प्राकारियात्मक समुह की प्रकृती में भिन्नता वाले यौकिक प्राकारियात्मक समुह समावयवी कहलाते हैं। एलकाइन, साइक्लो एलकीनों के लिए प्राकारियात्मक समुहू समाफ्यवी होते हैं। उधारन के लिए पेंटाइन तथा साइक्लो पेंटेन प्राकारियात्मक समुहू समाफ्यवी हैं। जया मितिय समावयवी एलकाइनों में कारबन परमाणों के बीच आबंद कठोर होते हैं और घून नहीं कर सकते इसलिए जया मितिय समावयवियों की संभावना बनती है लेकिन क्योंकि परमाणों की दिशा निर्धारित नहीं की जा सकती इसलिए एलकाइनों में जया मितिय समाव यवियों की कोई संभावना नहीं होती। एलकाइनों का विर्चन एलकाइनों का विर्चन एलकीनों के समान किया जाता है। मुख्य निर्मानिक अभिक्रियाओं में अणूं से सम्मूहों या आइनों का निर्षन किया जाता है जिससे पाई आबंद बनते हैं। V-Hydro-Halogeni करण सन्निद एलकेन कारबन परमाणूं से एक हाईडोजन परमाणूं तथा एक हैलोजन परमाणूं का विलोपन कराने पर एक एलकाइन बनता है। दूई आबंदित कारबन परमाणूं से अतरिक्त हाईडोजन एवं हैलोजन परमाणूं का विलोपन होने पर एलकाइन बनता है। हैलोजन परमाणूं एक यही कारवन, जेमिनल डाई हैलाइट में या सन्निध कारवनों यानी विसनल डाई हैलाइट पर इस्थित हो सकते हैं। ड्वीतिये वी हाइड्रो हैलोजनी करण चरण के दोरान कुछ निश्चित दशाएं अनिवारे होती हैं, जिनमें उजतापमान तथा अत्यधीक प्रबल क्षार की ये विलियन शामिल हैं। वी हैलोजनी करण निकटस्थ टेट्रा हेलो एलकेंस का एक और्गेनो मेटलिक अभिक्रिया में जिनक धातु के साथ वी हैलोजनी करण होने पर एलकाइन बनता है। तत्यस थापन अभिक्षा क्रित बड़े एलकाइन एक एलकिल हलाइट को एक एसी टिलाइट आएन से अभिक्रिया करा कर उत्पन्न किये जा सकते हैं, जो अभिक्षा क्रित छोटे एलकाइन से उत्पन्न होते हैं। एथाइन यानी एसी टिलीन विट्चन एथाइन जिसे एसिटिलीन के समाने नाम से जाना जाता है एक सरल्तम एलकाइन है एतिहासिक रूप से इसे केलिशियम कारवाइट की जल से अभिक्रिया करा कर बनाया जाता था वर्तमान में एथाइन को समानेता मेथिन के ताप अभगटन से बनाया जाता है इस अभिक्रिया में मेथेन कैस की एक धारा को एक निर्वातित कख्ष में 1500 डिगरी सेंटिग्रेट ताप्मान पर गर्म किया जाता है। अभिक्रिया से वायू को अवश्य निकाल दिया जाहिए अनिथा आक्सी करण हो जाता है। एलकाइनो के भौतिक गुन धर्म एलकाइनों के भौतिक गुनधर्म एलकीनों के समान होते हैं। एलकाइन समानता अध्रुविय अडू होते हैं, जिनकी ध्रुविय विलाइकों जैसे की जल आदी में विलेता कम होती है। इथर तथा ऐसी टून आदी आध्रुविये विलाइकों में इनकी विलेता अधिक होती है। एलकैनों तथा एलकीनों की तरह चार या कम कारबन परमानों वाले एलकाइन गैसिये प्रवरित्ती दर्चाते हैं। प्रतिस थापित एलकाइनों में तरी आबंधित कारबन परमानों के बीच वैद्युत रणात्मक्ता के बीच अंतरों के कारण छोटे दुईत्रुव आघून होते हैं जो एस्पी संकरित होते हैं तथा एकल आबंधित कारबन परमानों होते हैं जो एस्पी तीन संकरित होते एस पी संकरित कार्बन परमाणूं जिसमें एस पी 3 संकरित कार्बन परमाणूं की तुलना में ऐस लक्षण अधिक होता है। ऐसे कार्बन परमाडों के बीच आबंद में परिरामी असम्मित इलेक्ट्रोन वित्रण एक दूइत्रुव आगून को जन्म देता है। एलकाइनों के रासाइनिक गुण धर्म देहन एलकाइन वायू या उक्सीजन में धुआ युक्त ज्वाला के साथ जलते हैं। या एनाई की उपस्थिती में 250 दिग्री सेंटिग्रेट तापमान पर हाइडोजन के साथ अभिक्रिया करके पहले एलकीन और अंत में एलकेन बनाता है। हेलोजन का संकलन अंधेरे में एलकाइन हेलोजनों यानी CL2 या BR2 से अभिक्रिया करके पहले डाई हेलोजन कीन और अंत में टेट्रा हेलोजन कीन बनाता है। ये अभिक्रिया प्रकाश या हेलोजन वाहकों की उपस्थिती में त्वरित होती है। जल का संकलन सल्फियूरिक अमल 42 प्रतिशत तथा 1 प्रतिशत मर्क्यूरिक सल्फेट की उपस्थिती में 60 डिग्री सेंटिग्रेट पर हेलकाइन का एक जल अनु में संकलित होकर LD हैट्स या की टोन देते हैं। उधारण के लिए एथाइन, एथेनौल तथा प्रोपाइन, एसिटोन देता है। बहुलकी करण एलकाइनों को गर्म करने पर उत्प्रेरक की उपस्थिती में इनका बहुलकी करण होता है। उत्पात की प्रक्रिती दशाओं पर निर्भर होती है। उधारण के लिए जब एथाइन, यानि एसिटिलीन, इसको गर्म कॉपर नली से गुजारा जाता है, तो ये बहुलकी करित होकर बेंजीन देता है। जब अमोनियम क्लोराइड में क्यूपरस क्लोराइड के विलियन से गुजारा जाता है, तो एथाइन का रेखिये बहुलकी करण होता है। क्या आप जानते हैं, मारको निकॉफ कनियम रूसी रसाइन वग्यानिक विलादी मीर वसी लेचिव मारको निकाफ द्वारा अठारा सो सत्तर में प्रतिपादित किया गया। कार्ब धनायन मत्यवर्ती को उपेक्षित करने वाली प्रणालिया अन्ने रेजियो सेलेक्टिव प्रणालियों के मात्यम से अभिक्रिया कर सकती हैं, जो मारको निकॉफ के नियम के अनुमानों के विरिद्ध है, जैसे की मुक्त रेडिकल संकलन। इस प्रकार की अभिक्रियाएं प्रती मारको निकॉफ कहलाती हैं, क्योंकि मारको निकॉफ अभिक्रिया के ठीक विपरीद हैलोजन कम प्रतिस्थापित कार्बन से जुड़ता है। पुना धनावेश की तरहा अधिक प्रतिस्था पितावस्था में रेडिकल अधिक सर्वाधिक स्थाई होता है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं। एलकीन हाइड्रोकार्बनों का वो वर्ख है जिसमें केवल कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं। एलकीनों की दो अन्य विशेष्टाएं ये होती हैं कि वे असंत्रिप्त तथा ओलेफिन होते हैं। असंत्रिप्त हाईड्रो कार्बनों में दोरे या तीरे आबंद होते हैं। एलकाइन, एलकीनो की तरहा असंत्रिप्त हाईड्रो कार्बन होते हैं, जिनका सामाने सुत्र CnH2N-2 है। ये अत्यन्त आइस्थाई तथा तोरिद अभिक्रियाशील होते हैं। एलकीनों तथा एलकाइनों की संकलन अभिक्रियाएं होती हैं, जो मुख्यता, इलेक्ट्रॉन अनुरागी संकलन होते हैं। कार्बन कार्बन दुयाबंद के परितहा प्रतिबंदित खोड़न के कारण एलकीन, जयामिथिये यानि सिस्ट्रॉन्स समावियफ्ता प्रतेशित करते हैं। परिचय इस सनचना को देखे, क्या कोई जानता है कि ये क्या है। सर, ये बेंजीन वलाए है। बिलकुल सही, बेंजीन वलाए। और अब एरोमेटिक हाइडोकार्बन को कौन परिभाशित करेगा। एरोमेटिक हाइडोकार्बन वे होते हैं जिनमें एक या आधिक बेंजीन वलाए होते हैं। आज हम Aromatic Hydro Carbon के विशे में पढ़ेंगे। आईए शुरू करते हैं। उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। Aromatic Hydro Carbon की व्याख्या करना Aromatic Hydro Carbon के समाव यवों की सनजना को पहचानना और लिखना Benzen की सनजना को समझना Aromatic ता की व्याख्या करना Benzen की इलेक्ट्रोन इसने ही प्रतिस्थापन भिक्रिया की प्रणाली को समझना एकल प्रतिस्थापित बेंजीन में क्रियात्मक समों के निर्देशात्मक प्रभाव को पूर्वनुमानित करना Cancer जन्निता तथा विशाक्तता की बारे में सीखना Aromatic Hydrocarbon Aromatic योगिक Hydrocarbon की वह श्रेणी होती है जिसमें उनके संयुग में असंत्रिप्त प्रणालियों की तुल्ला में इस्थाइत्व काफी अधिक होता है इस श्रेणी के योगिकों का सबसे सरलोधारण बेंजीन को 1825 में माइकल फेराडे के द्वारा प्रदीप्त गैस से प्रथक किया गया था बात के वर्षों में इस योगिक वाइस के समरूपों को गुल मेहन्दी व्रिक्षों से प्राप्त रेजिन गोंद के आस्वंद्वारा प्रथक किया गया क्योंकि अनेक रेजिन कुंदों में सुगंध होती है इसलिए इन योगिकों को प्राया सुगंध यानि एरोमेटिक योगिक या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन कहा गया और इन्हें एरीन भी कहा जाता है 1845 में आउगस्ट वॉन हाफमेन ने बेंजीन को कोलतार से प्रधक किया ये प्रधकन विधी सन 1950 की दशक तक बेंजीन का मुक्य सुरोत पनी रही आज अधिकांश बेंजीन का उत्पादन पेट्रोलियम से किया जाता है सरल एरोमेटिक हाइड्रोकार्बनों को दो सुरोतों से प्राप्त किया जाता है कोईला तथा पेट्रोलियम कोईला बड़ी संख्या में यौकेकों का जटिल मिश्रण होता है जिनमें से अधिकांश दीरक श्रंकलाओं वाले यौकेक होते है यदि कोईले को वायू यानी ऑक्सीजन की अनुपस्थिती में लगभख 1000 डिग्री तक गर्म किया जाए तो ऐस्तिर घटक तथा कथित टार आईल बाहर हो जाते है आन्शिक आस्वन द्वारा बेंजीन, टालूइन, जायलीन और नेप्थलीन तथा अन्ने अनेक एरोमेटिक यौकिक प्राप्त किये जाते है समाव यवता बेंजीन में सभी 6 हाइडोजन परमाणू एक समान होते है इसलिए ये केवल एक इही प्रकार का एकल प्रतिस्था पी उत्पाद बनाता है जब बेंजीन में दो हाइडोजन परमाणू को दो समान अथवा भिन एक संयोजी परमाणू अथवा समूह द्वारा बदल दिया जाता है तब तीन भिन इस्थिती समाव यवी संभव होते हैं इसमें प्रथम एक दो या एक छे होता है जो और्थो यानि ओ के रूप में जाना जाता है द्वितिये एक तीन या एक पांच मेटा यानि एम के रूप में जाना जाता है तथा तीसरा एक चार पैरा यानि पी दूई प्रतिस्थापित योगिक होता है नाम पत्धती एरोमेटिक योगिकों का नामकरण श्रिंखला योगिकों के नामकरण की तरहा आसान नहीं है प्राया एक से अधिक नाम स्वीकार है और अभी भी पुराने नाम प्रचलित देखे जाते हैं सभी एरोमेटिक योगिक बेंजीन पर आधारित होते हैं C6H6 जिसमें 6 कार्बन परमाणूं का वलाई होता है और ये प्रतिक होता है शटबुझ के प्रतिक कोने पर एक कार्बन परमाणूं होता है जिससे हाइडूजन जुडा होता है बेंजीन वले के प्रतिस्थापी होने पर इसे फैनल ग्रुप के रूप में नामित किया जाता है बेंजीन वले पर एक अधिक प्रतिस्थापीयों को इस प्रकार संख्यांकित किया जाता है ताकि इन प्रतिस्थापीयों को नियुनतम संभावित संख्याय मिले जब के वल दो प्रतिस्थापी एक बेंजीन वले से चुड़े होते हैं तो उन्हें आर्थो यानी O, एक दो स्थापन, मेटा यानी M, एक तीन स्थापन या पैरा P, एक चार स्थापन के उप्योग द्वारा, सामाने नमावली द्वारा नामित किया जा सकता है दिया गया यौकिक, एक एथाइल, दो मेथाइल बेंजीन, O, मेथाइल एथाइल बेंजीन, क्या आप दिये गया यौकिक का नामकरण कर सकते हैं? ये एक एथिनिल, तीन मेथाइल बेंजीन, M, मेथाइल एथिनिल बेंजीन एलकिनो की नाम पधरी दो बेंजीन वलाई वाले कुछ सामाने नाम जो आपको जाने चाहिए वे हैं टालूइन और और्थो जाइलीन बाइफेनिल इस योगे के लिए संख्यांकन परिपाटी पर ध्यान दें बहु चक्रिय एरोमेटिक हाइटो कार्बन जो आपको जाना चाहिए वो है नेप्थालिन नेप्थालिन वले प्रणाली पर केवल एक प्रतिस्थापी होने पर सामाने नाम पधती में अल्फा और बीटा का उप्योग सम्मिलित है एनुलीन्स बड़े एरोमेटिक वलाए होते हैं जिनमें 4N प्लस 2P एलेक्ट्रोन एक चक्रिय संयुक्मी प्रणाली में N बराबर 0 सहित कोई पूर्ण संख्या होते हैं योगिक एक तीन पांच साथ साइकलो आउक्टार टेट्राइन एक एनुलीन नहीं है इसमें 8P एलेक्ट्रोन होते हैं जो N के लिए 1.5 उत्पन्ने करते हैं 10. एनुलीन के लिए संदजना बेंजीन की संदजना एक रसायन विज्ञानी केकुले ने 1865 में बेंजीन की निम्न संदजना प्रस्तावित की केकुले के अनुसार बेंजीन में 6 कार्बन परमाणू एक नियमित शटभुज के 6 कोनों पर होते हैं प्रतेक कार्बन परमाणू एक हैडूजन परमाणू से जुड़ा होदा है। इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए केकुले ने अपने सिध्धान्द का विस्तार किया और तरक दिया कि बेंचीन में दूई आबंध की स्थिति नियत नहीं रहती बलकि दूई आबंध प्रणाली शटपुचिये वलाई के परिता घूमती है। उन्होंने दी गई सनचनाय प्रस्तावित की और कहा कि सभी कारबन कारबन इस्थितियों की आशिक दूई आबंध प्रकृती हो दी है। अपने सिध्धांद के इस विस्तार में केकुले ने स्पष्ट किया कि बेंजीन में कारबन परमाणूं दोलन की अवस्था में रहते हैं और इस दोलन के कारण कारबन परमाणूं के प्रत्यक युग्म का आधे समय एक अलाबंध और शेश आधे समय दूई आबंध होता है केकुले की संद्चना ये स्पष्ट करने में विफल रही कि तीन दुयाबंधों के साथ बेंजीन की संकलन यानी योगात्म कभिक्रियाएं क्यों नहीं होती जैसे की एलकीनों या एलकाइनों से अनुनाद पूर्व वर्ती प्रायोगिक आंकडों की आधोनिक प्रायोगिक अध्यानों से पुष्टी हुई कि बेंजीन में सभी आबंध समाल लंबाई के होते हैं जो लगभग 1.40 पीकुमीटर है एक पीकुमीटर बराबर एक गुणे दस की खात घटा बारा मीटर होता है ये बंध लंबाई एवं कार्बन कार्बन एक अलाबंध की लंबाई 1.46 पीकुमीटर और एक कार्बन कार्बन दुई आबंध की लंबाई 1.34 पीकुमीटर के ठीक बीच में है इसके अतिरिक्त इन अध्धयानों से पुष्टी हुई कि सभी बंध कोण बराबर 120 टिग्री के होते हैं तथा बेंजीन अडूं की सम्तल यानी चप्टी सनचना होती है बेंजीन सनचना के आधूनिक विवरणों में आणविक कक्षक सिध्धांद के साथ अनुनास सिध्धांद का भी संयोजन किया गया है अनुनास सिध्धांद के अनुसार जब एक यही अनु के लिए एक से अधिक सनचनाएं बनाई जा सकती हैं तो बनाई कई सनचनाओं में से कोई भी सही सनचना नहीं होती सही सनचना सभी बनाई गई सनचनाओं का संकर होती है और ये उन सभी की तुलना में अधिक स्थाई होती है किसी अनु के लिए खीची जा सकने वाली सनचनाओं की संख्या जितनी ही अधिक होगी संकर सरचना उतनी ही अधिक स्थाई होगी किसी खीची गई संदचना के लिए आंगणित उर्जा तथा संकर संदचना की वास्तविक उर्जा के बीच का अंतर अनुनाद उर्जा कहलाता है किसी योगी की अनुनाद उर्जा जितनी भी अधिक होगी वह योगिक उतना ही अधिक स्थाई होगा बेंचीन अणूं के लिए खींची जा सकने वाली दो केकुले संदचनाएं वास्तों में दो अनुराद संदचनाएं होती हैं इन संदचनाओं का संकर निम्नरूप में बनाया जा सकता है जहां वृत्य संपून अनूं से होकर इलेक्ट्राणों की गती को प्रदशित करता है ये पाई इलेक्ट्राणों यानि पाई आनवी कक्षकों में पाई जाने वाले इलेक्ट्राण का विस्धानी करण संयुगमी डाइडन प्रणालियों में भी पाया जाता है बेंजीन की भाती संयुग मी डाइटन प्रणालियां भी बढ़ता इस्थाइत्व प्रदशित करती है अनुनाद के कारण बेंजीन अणू अपनी एक, तीन, पाँच, साइकलो, हैकसा, ट्राइन सनचना की तुल्ला में अधिक इस्थाई होता है ये अतरेक्त स्थाइत्व 36 किलो गैलरी प्रती मोल इसकी अनुनाद उर्जा कहलाता है बेंजीन का कक्षक चित्र क्योंकि प्रायोगिक आँख़ों से पता चला है कि बेंजीन अणू समतलिये होता है सभी कार्बन पर्माणों तीन अन्य पर्माणों से आबंदित होते हैं और ये कि सभी बंद कौन 120 डिक्रीके होते हैं इसलिए बेंजीन अणू में SP2 संकरण ही होना चाहिए SP2 संकरण के साथ प्रतेक कारबन परमानों में एक असंकरित परमानविक P कक्षक इससे जुड़ा होता है SP2 संकर कक्षकों का अतिव्यापन सिग्मा आबंद बनाता है जो वले को एक साथ रोकते हैं जबकि परमानविक P कक्षकों का पाशविक अतिव्यापन दोनों दिशाओं में हो सकता है जिससे पाई प्रनाली में संपून विस्थानी करण होता है ये संपून विस्थानी करण अडूं का इस्थाइत्व काफी बढ़ाता है आणविक कक्षक सिधान्थ के अनुसार 6 परमानविक P कक्षकों का अतिव्यापन 6 पाई आणविक कक्षक उत्पन्न करेगा इन पाई आणविक कक्षकों में से 3 आबंधक कक्षक जबकि अन्य 3 प्रती आबंधक कक्षक होंगे जैसा कि चित्र में दिखाया गया है पाई 1, पाई 2 तथा पाई 3 से निर्दिष्ट 3 निम्न उर्जा कक्षक आबंधन सेयोजन और पाई 4 तारंकन, पाई 5 तारंकन तथा पाई 6 तारंकन से निर्दिष्ट 3 उच्च उर्जा कक्षक प्रती आबंधन कक्षक होते हैं प्रती आबंधन कक्षकों पाई 4 और पाई 5 की तरहा आबंधन कक्षकों में से 2, पाई 2 तथा पाई 3 की उर्जा समान होती है ऐसे कक्षक अब हिरासित माने जाते हैं क्योंकि सभी इलेक्ट्रोन आबंधन कक्षकों में इस्थित होते हैं, इसलिए अणू बहुत इस्थाई होता है। विस्थानी क्रित पाई इलेक्ट्रोनों के बंध आबंध, कोश युक्त, बेंजीन जैसे अणू अत्यधिक स्थाई होते हैं और इनके अनूनाद उड़ जाएं अत्यधिक होती हैं। एरोमेटिक ता संयोक्मी, साइक्लो, एलकीनों का गुण है, जिनमें पी कक्षा में इलेक्ट्रोनों के विस्थानित होने की शमता के कारण अनू का इस्थायत्यों प्रबल होता है। और एक समतलिय अनू निर्मित करने के लिए धाचे की तरह कारे करता है। किसी योगिक के अरोमेटिक होने के लिए तीन सामाने अवशक्ताएं निमन हैं। एक, योगिक को चक्रिये होना चाहिए। दो, वले में प्रतेक तत्व का एक पीक अक्षक अवश्य होना चाहिए, जो वले के अभी लंब वत हो, जिससे अनू समतलिय हो। तीन, योगिक को हकल के नियम का पालन अवश्य करना चाहिए, वले में चार N प्लस दो पीक अक्षक इलेक्ट्रॉन हो। बेंजीन की अनेक अभी लाक्षणिक विशेश्चताओं में से इसकी अरोमेटिक ता, इसकी अन अभिक्रिया शीलिता का मुख्रिकाराख होती है। SP-2 संकरित कार्बनों पर पीक अक्षक कार्बनों का विस्थानी करन बेंजीन को अरोमेटिक गुण प्रदान करता है। BENGINE का विर्चन Sodium Benzoate के विकार बोक सिली करन से इस पधद्धती का उप्योग प्रयोग शाला में बेंजीन प्राप्थ करने के लिए किया जाता है। सोडियम पैंजुएट को सोडा लाई म के साथ गर्म किया जाता है और जब ये विकारबोख सिलिक रिथ हो जाता है, यानि कारबन डियोकसाइट का विलोपन, तो बैंजीन फ्राप्ठ होती है. फिनॉल को जिंक के साथ गर्म करके जब फिनॉल वाश्प को गर्म जिंक डस्ट से गुजारा जाता है तो बेंजीन बंती है एथाइन यानि एसिटिलीन के बहुल की करण से जब एथाइन यानि एसिटिलीन को लाल तप्त कॉपर नली से गुजारा जाता है तो ये बहुल की कृत होकर बेंजीन देता है सल्फोनिक अम्ल के जल अबघटन द्वारा अतितप्त वाश्प के साथ बेंजीन सलफोनिक अमल के जल अबघटन पर बेंजीन प्राप्त होती है भौतिक कुण धर्म एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन अध्रोविये अणों होते हैं ये प्राया रंगहीन, द्रव या ठोस होते हैं नेप्थलीन की कोलियों में विशेश गंध तथा शलब प्रतिकर्शी गुण होने की कारण इनका उप्योग प्रसाधन सुविधाओं में तथा कपणों के परिरक्षन में किया जाता है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन कजली लौ के साथ जलते हैं ये जल में अमिश्रनिये तथा कारबनिक विलाईकों में विलाई होते हैं रासाइनिक गुर्धर्म एक यद्यपी एरोमेटिक योगिकों में अनेक दुई आबंध होते हैं लेकिन इन योगिकों में संकलन अभी क्रियाएं नहीं होती संकलन अभी क्रियाओं के प्रती इनमें अभी क्रियाशीलिता का अभाव वले तंत्रों के अधिक स्थाइत्व के कारण होता है जो संपूर्ण पाई इलेक्ट्रोन विस्थानी करण यानि अनुनात के कारण होता है अरोमेटिक यौगिक इलेक्ट्रोन इसने ही अरोमेटिक प्रतिस्थापन अभी क्रियाओं दौरा अभी क्रिया करते हैं जिनमें वले तंद्र की एरोमेटिक ता परिरक्षित रहती है। उधारण के लिए बेंजीन ब्रोमीन से अभिक्रिया करके ब्रोमू बेंजीन बनाता है। बेंजीन का ब्रोमीनी करण सभी इलेक्ट्रोन इसने ही एरोमेटिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं की यांत्रिकी समान होती है इस यांत्रिकी के कई चरण है एक इलेक्ट्रोन इसने ही एक इलेक्ट्रोन खोजी अभिकर्मक बनता है बेंजीन का ब्रोमीनी करण अभिक्रिया के लिए BR+, एलेक्ट्रॉनस ने ही आयन ब्रोमीन अणूं की फैरिक ब्रोमाइट एक लेविस अमल से अभी क्रियादवारा उत्पन होता है एलेक्ट्रॉनस ने ही बेंजीन वलाई के पाई एलेक्ट्रॉन तंतर पर आकरमण करके एक नौन एरोमेटिक कारबद नायन बनाता है कारबद नायन पर धना वेश होता है, जो अणों पर विस्थानित होता है उस परमाणू से एक प्रोटॉन के विलोपन द्वारा एरोमेटिक ता पुना प्राप्त की जाती है जिससे ब्रोमीन अणों, इलेक्टॉन इसने ही आबंदित होता है अंत में प्रोटॉन FEBR 4 माइनस से अभी ग्रिया करके FEBR 3 उत्परेरक को पुनारुत पादित करता है और उत्पाद HBR बनाता है आप इस विशेश इलेक्टॉन इसने ही एरोमेटिक प्रतिस्थापन या अंत्रिकी को इस प्रकार संग्शेपित कर सकते हैं रासाइनी कुन धर्म दो इलेक्टॉन इसने ही एरोमेटिक प्रतिस्थापन अभी क्रिया के अन्य उधारण में बेंजीन, सांद्र, नाइट्रिक वा सल्फियूरी कमलों के मिश्रण से अभी क्रिया करके नाइट्रू बेंचीन बनाती है कमरे के तापान पर बेंजीन की सांद्र सल्फियूरी कमल से अभी क्रिया बेंजीन सल्फोनिक अमलों बनाती है बेंजीन को नेरजल अल्यूमिनियम क्लोराइट की उपस्तिती में अल्किल हैलाइट से अभी क्रिया कराने पर अल्किल बेंजीन ब्राप्त होती है ये अभी क्रिया फ्रीडेल क्राफ्ट अल्किली करन अभी क्रिया कहलाती है बेंजीन को लेविस या लुइस अमलों, A-L-C-L-3 की उपस्तिती में ऐसिल हैलाइड अथवा एसिड एनहाडराइड से अभिक्रिया कराने पर ऐसिल बेंजीन प्राप्त होती है ये अभिक्रिया फ्रीडेल क्राफ्ट ऐसली करन अभिक्रिया कहलाती है एकल प्रतिस्थापित बेंजीन में प्रियात्मक समों का निर्देशात्मक प्रभाव एक एकल प्रतिस्थापित बेंजीन को इलेक्ट्रॉन इसने ही से उपचारित कराने पर तीन इलेक्ट्रॉन इसने ही एरोमेटिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं हो सकती हैं प्रतेक अभिक्रिया एक दूई प्रतिस्थापित इलेक्ट्रॉन इसने ही को कार्बनिक उत्पात के रूप में उत्पन्नि करती है जिसे निर्देशिकों आर्थो, मेटा तथा पैरा की उप्युग द्वारा चिन्हित किया जा सकता है ए बराबर कोई प्रतिस्थापि ए प्लस बराबर इलेक्ट्रॉन इसने ही यदि आर्थो उत्पाद तथा पैरा उत्पाद का अपिक्षिक उत्पादन मेटा उत्पाद की अपिक्षा उच्छतर हो तो एकल प्रतिस्थापित बेंजीन में बेंजीन वले पर प्रतिस्थापि एक आर्थो पहरा निर्देशी समू कहलाता है। यदे इसके विप्रेद प्रेक्षित किया जाता है तो प्रतिस्थापी एक मेटा निर्देशी समू कहलाता है। इस उदारण को देखें, हम देख सकते हैं कि मैथिल समू एक आर्थो पहरा निर्देशी समू है। एकल प्रतिस्थापित बेंजीन में क्रियात्मक समोह का निर्देशात्मक प्रभाव दो यदि किसी एकल प्रतिस्थापित बेंजीन का इलेक्ट्रोनिस ने ही एरोमेटिक प्रतिस्थापन समान दशाओं में बेंजीन की अपेक्षा तीवर हो तो एकल प्रतिस्थापित बेंजीन में प्रतिस्थापी एक सक्रियकारी समू कहलाता है समान दशाओं में अभिक्रिया दो, अभिक्रिया एक या पेक्षा अधिक तीवर होती है अताहा मैथिल समू एक सक्रियकारी समू है सभी सक्रियकारी समू हूँ इलेक्ट्रॉन दाता समू होते हैं समान सक्रियकारी समू निम्न है यदि किसी एकल प्रतिस्थापिद बेंजीन का इलेक्टॉनिस ने ही एरोमेटिक प्रतिस्थापन समान दशाओं में बेंजीन की अपिक्षा मंद हो तो एकल प्रतिस्थापिद बेंजीन में प्रतिस्थापिद एक अक्रियकारी समु कहलाता है सबान तशाओं में अभिक्रिया दो, अभिक्रिया एक या पिक्षा अधिक मंद होती है, अता नाइट्रो समुह एक अक्रियकारी समुह है सभी अक्रियकारी समुह एलेक्ट्रोन ग्राही समुह होते हैं, सामान अक्रियकारी समुह निम्न है गैंसर जन्नेकुण तथा विशाक्तता बेंजीन तथा बहु ना भी किये हाइड्रोकार्बन जिनमें दो या अधिक बेंजीन वले परस पर सनलैथ होते हैं वे विशाक्त और कैंसर जन्नेकुणों वाले होते हैं कार्बनिक पदार्थों जैसे की तंबाकू, कोईला और पेट्रोलियम का अपूर्ण देहन ऐसे बहु ना भी किये हाइड्रोकार्बनों को उत्पन्न करता है जब ये मानव शरीर के अंदर चले जाते हैं और जैवरासाइनिक भिक्रियाएं करते हुए डिने को ख्षति ग्रस्त करते हैं तो ये कैंसर का कारग बनते हैं कुछ कैंसर जन्ने हाइड्रोकारबन निम्न है एक दो बेंजपाइरीन क्या आप जानते हैं बेंजपाइरीन की खोज पहली बार माइकल फराडे द्वारा 1825 में की गई जिसने इसे हाइड्रोजन का बाईकार्बूरेट बताया सन 1833 में इसे पुनह इलहाड मिश्चेड लिच ने खोजा जिसने इसे गम बेंजोईन जिसके आधार पर इसका नाम पड़ा उससे आस्वित किया चुकि ये अनेक कारबनिक वा ग्रीसी पदार्थों में घुल जाती है इसलिए धातू की सतहों से पेंट वा कारबनिक धब्बे हटाने के लिए इसका व्यापक उप्योग किया जाता है 1849 में चार्ल्स मेंस फील्ड ने कोलतार से बेंजीन का और द्योगिक पैमाने पर उत्पादन करने की एक आधर्श विधी विक्सित की सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्शेप में दोहराएं एरोमेटिक हाइडोकारवन असंत्रिप्त होने के बावजूद मुख्यता इलेक्ट्रोन इसने ही प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं में भाग लेते हैं इनमें केवल विशेश दशाओं में ही संकलन अभिक्रियाएं संपन होती हैं बेंजीन और बेंजोनाइट योगिकों में एरोमेटिक गुण होते हैं एरोमेटिक ता एरोमेटिक होने का गुण है जो ऐसे योगिकों में होता है जिनकी विशेश्ट इलेक्ट्रोनी संद्चना हकल 4N प्लस 2 पाई इलेक्ट्रोन नियम के अनुसार होती है बेंजीन वले से जुड़े समूहों या प्रतिस्थाबियों की प्रकृति अन्न इलेक्ट्रोन इसने ही प्रतिस्थाबन के लिए बेंजीन वले के सक्रियन या अक्रियन तथा आगंतुक समुह की दिशा के लिए भी उत्तरदाई होती है सनलेट बेंजीन वले तंत्रवाले कुछ बहु नाबिकिये हाइटोकार्बनों में कैंसर जन्निक गुण होते हैं झाल या झाल